बच्चों, पिछली कक्षा में आपने यह पढ़ा है कि आंकड़े क्या होते हैं और आंकड़ों का प्रदर्शन आपने पाई चार्ट, बा, बार चार्ट और वर्गांतर के रूप में अलग-अलग किया है। और आपने यह भी पढ़ा है कि आंकड़ों का विश्लेषण करना क्यों आवश्यक है। तो इस अध्याय में हम यह देखेंगे कि विक्षेपण क्या होता है, विक्षेपण के प्रकार देखेंगे। विक्षेपण के प्रकार में हम देखेंगे माध्य विचलन, माध्य विचलन की परिभाषा देखेंगे, गुण, दोष और फिर उसके उपयोग को देखेंगे। और फिर देखेंगे मानक विचलन क्या है, जिसे जिसे मूल माध्य वर्ग विचलन भी कहा जाता है। आगे देखेंगे प्रसरण या विचरण क्या होता है और फिर अंत में हम यह देखेंगे कि बारंबारताओं के बंटन का विश्लेषण किस प्रकार किया जाता है या फिर क्यों यह आवश्यक है। चलिए आइए चलते हैं अध्याय में।
अपकिरण या विक्षेपण, इंग्लिश में इसे डिस्पर्शन कहते हैं। किसी श्रेणी का सांख्यिकी मान उस श्रेणी का प्रतिनिधित्व तो करता है, किंतु उस श्रेणी की रचना की सही एवं पूर्ण जानकारी नहीं दे पाता। चलिए इसे आगे उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। तो माना कि दो छात्रों को पाँच भिन्न भिन्न विषयों में कुछ अंक प्राप्त हुए हैं, जो कि इस प्रकार है। तो इसे चार्ट में दिया गया है कि विषय हिंदी में पहले छात्र ने 20 अंक प्राप्त किए, दूसरे छात्र ने 48। गणित में पहले छात्र ने 55, दूसरे छात्र ने बावन अंक प्राप्त किए। अंग्रेजी में पहले छात्र ने 60, दूसरे छात्र ने 55। विज्ञान में पहले छात्र ने 50, दूसरे छात्र ने भी 50। संस्कृत में पहले छात्र ने 80 और दूसरे छात्र ने 60 अंक प्राप्त किए। तो पहले छात्र के प्राप्तांकों का यदि हम समांतर माध्य निकालें तो हम लिखेंगे कि 20 धन 55 धन 60 धन 50 धन 80 बटे 5। सरल करने पर आपको मिलेगा दो सौ पैंसठ बटे पांच बराबर तिरपन। और इसी प्रकार दूसरे छात्र के प्राप्तांकों का समांतर माध्य लिखें तो उसे हम लिखेंगे 48 धन बावन धन 55 धन 50 धन 60 बटे पांच। सरल करने पर आपको मिल जाएगा दो सौ पैंसठ बटे पांच, सरल करने पर तिरपन। दोनों छात्रों के प्राप्तांकों का समांतर माध्य तिरपन है। इस समानता के आधार पर निष्कर्ष यह निकलता है कि दोनों छात्रों की पांचों विषयों की उपलब्धि समान है, परंतु ध्यानपूर्वक देखा जाए तो वास्तव में ऐसा बिल्कुल नहीं है। पहले छात्र को हिंदी में केवल 20 अंक प्राप्त हुए हैं, जबकि संस्कृत में 80। दूसरे छात्र के प्राप्तांक समांतर माध्य तिरपन के अपेक्षाकृत बहुत निकट है। अतः ऐसी स्थिति में प्राप्त समांतर माध्य दूसरे छात्र के प्राप्तांकों को तो सही रूप से प्रतिनिधित्व करता है, परंतु पहले छात्र के प्राप्तांकों का सही प्रतिनिधित्व नहीं कर पाता। इसी प्रकार दो उदाहरण और देखते हैं।
तो एक श्रेणी लेते हैं जिसमें ए बी सी तीन श्रेणी दी गई है और उसमें कुछ अंक दिए गए हैं। जैसे कि श्रेणी में, जैसे कि श्रेणी ए में चार, आठ, दस, बारह, सोलह, इसका योग पचास है और समांतर माध्य पचास बटे पांच बराबर दस। श्रेणी बी में शून्य, आठ, चौदह, अठारह, दस, योग करने पर आपको प्राप्त हुआ पचास, समांतर माध्य पचास बटे पांच बराबर दस। श्रेणी सी इसमें है दस, नौ, दस, ग्यारह, दस, इसका भी योग आएगा पचास, समांतर माध्य दस। तो इन तीनों श्रेणियों का जो समांतर माध्य है वह एक समान है जो कि दस है, किंतु यह माध्य एक ही श्रेणी सी का यथार्थ प्रतिनिधित्व करता है क्योंकि उसके विभिन्न पद माध्य के निकट हैं। श्रेणी ए और बी के विभिन्न पदों का माध्य से अंतर अपेक्षाकृत बहुत अधिक है। अब अगले उदाहरण पर हम चर्चा करते हैं। इसमें तीन श्रेणी है ए बी सी। श्रेणी ए में जो अंक है वह है बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, योग आएगा एक सौ दस और समांतर माध्य एक सौ दस बटे पांच बराबर बाईस। श्रेणी बी में चालीस, इकचालीस, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस, योग दो सौ दस, समांतर माध्य दो सौ दस बटे पांच बराबर बयालीस। और श्रेणी सी में चौरानवे, पंचानवे, छियानवे, संतानवे, अंठानवे, योग है चार सौ अस्सी और समांतर माध्य चार सौ अस्सी बटे पांच बराबर छियानवे। इस उदाहरण में श्रेणियों के माध्य भिन्न भिन्न होने पर भी उनकी रचना समान है क्योंकि माध्य से विभिन्न पदों के विचलन एक समान है। तो उदाहरणों से स्पष्ट है कि किसी बंटन के पूर्ण अध्ययन के लिए माध्यों के साथ-साथ यह भी ज्ञान होना चाहिए कि उसके विभिन्न पद माध्य से कितनी दूरी पर है, अर्थात श्रेणी के विभिन्न पद माध्य से कितने बड़े या छोटे हैं। यह गुण विक्षेपण कहलाता है। अतः वह गुण जो यह बताता है कि पदों के मान माध्यों के परितः कहां तक बिखरे हुए हैं, विक्षेपण कहलाता है। विक्षेपण का प्रयोग मुख्यतः दो प्रकार से होता है। पहला, जब दी गई श्रेणी के विभिन्न पदों में कितना अंतर है ज्ञात करना हो। दूसरा, जब श्रेणी के माध्य से विभिन्न पद मूल्यों की श्रेणी के माध्य से विभिन्न पद मूल्यों की औसत दूरी ज्ञात करना। अधिकतर प्रयुक्त होने वाले विक्षेपण कुछ इस प्रकार है। पहला है रेंज या परिसर, दूसरा है क्वार्टाइल डेविएशन या चतुर्थक विचलन, तीसरा है मीन डेविएशन या फिर माध्य विचलन, और चौथा स्टैंडर्ड डेविएशन या फिर मानक विचलन या प्रमाप विचलन के नाम से भी इसे जाना जाता है। मीन डेविएशन या माध्य विचलन।
यदि किसी माध्य, या तो समांतर माध्य हो सकता है फिर मध्यिका हो सकता है, अथवा बहुलक से श्रेणी के प्रत्येक पद का विचलन लिया जाए तो उन्हें बीजीय चिन्हों से रहित धन मानकर उनके निरपेक्ष संख्यात्मक मानों के समांतर माध्य को माध्य विचलन कहते हैं। यदि विचलन समांतर माध्य से लिया जाए तो उपर्युक्त विचलन समांतर माध्य से माध्य विचलन कहलाता है, और यदि मध्यिका से ली जाए तो यह मध्यिका से माध्य विचलन कहा जाता है। माध्य विचलन और माध्य के अनुपात को माध्य विचलन गुणांक या कोफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन कहते हैं। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि माध्य विचलन गुणांक बराबर माध्य विचलन बटे प्रयुक्त माध्य। माध्य विचलन ज्ञात करने की विधि तो मुख्यतः तीन श्रेणी में हम देखेंगे, जब श्रेणी व्यक्तिगत हो, असत श्रेणी, असतत श्रेणी हो और सतत श्रेणी हो। तो पहला है व्यक्तिगत श्रेणी में जो माध्य विचलन है यह बराबर होगा sigma of mod of x minus capital M upon small n equal to sigma of mod d upon n, जहां पर x पद मूल्य, कैपिटल एम माध्य और स्मॉल एन पदों की संख्या तथा d पद मूल्य का माध्य से विचलन है। यहां x माइनस कैपिटल एम का मॉड या फिर मॉड d का आशय यह है कि x माइनस कैपिटल एम या फिर d का मान धन चिन्ह के साथ लेना है, जैसे कि मॉड ऑफ थ्री माइनस फोर या फिर मॉड माइनस वन, इसका मान एक लेंगे ना कि ऋण एक। और सिग्मा या समीशन का अर्थ होता है योग। दूसरा है असतत श्रेणी में माध्य विचलन बराबर sigma of summation of mod of x minus capital M upon summation of f equal to summation of mod d upon capital N, जहां पर f उस पद की बारंबारता है जिसका विचलन d माध्य से निकाला गया है तथा कैपिटल एन सभी बारंबारताओं का योगफल है। तीसरा है सतत श्रेणी में माध्य विचलन बराबर summation f into x minus capital M का mod upon summation f equal to summation mod d upon capital N, जहां x वर्ग का मध्यमान, f संगत बारंबारता, capital N equal to summation f कुल आवृत्ति है तथा कैपिटल एम माध्य और शेष अर्थ पूर्ववत है। अब देखते हैं माध्य विचलन के गुण, मेरिट्स ऑफ मीन डेविएशन।
तो पहला, यह सुपरिभाषित होता है। दूसरा, इसकी गणना सरल है। तीसरा, यह समस्त पद मूल्यों पर आधारित है। चौथा, इस पर सीमांत पदों का प्रभाव कम पड़ता है। और पांचवा, यह सभी मानों को उनकी सापेक्ष महत्ता प्रदान करता है। माध्य विचलन के दोष, डिमेरिट्स ऑफ मीन डेविएशन। पहला, कि प्रत्येक विचलन को धनात्मक मानने के कारण यह गणितीय दृष्टि से अशुद्ध है। दूसरा, कि यह किसी भी माध्य से निकाला जा सकता है, अतः अनिश्चित है। और तीसरा, यह बीजगणितीय विवेचन के अनुपयुक्त है। अब आगे चलते हैं माध्य विचलन का उपयोग। तो इसका उपयोग आर्थिक, सामाजिक तथा व्यापारिक क्षेत्रों में अधिक होता है। आय व धन के वितरण आदि का अध्ययन माध्य विचलन द्वारा किया जाता है। तो चलिए आगे देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न। तो प्रश्न है कि पाँच विद्यार्थियों ने कुछ अंक प्राप्त किए हैं, 60, 70, 75, 80 और 85। समांतर माध्य से माध्य विचलन ज्ञात कीजिए। तो इसका मतलब ये कि पहले हम समांतर माध्य निकालेंगे और समांतर माध्य जो प्राप्त होगा उससे इन अंकों का अंतर ज्ञात करेंगे और फिर उस अंतर का हम योग प्राप्त करेंगे और फिर माध्य विचलन ज्ञात करेंगे। तो देखते हैं कि यहाँ पर जो समांतर माध्य है यह है अंकों का योग बटे विद्यार्थियों की संख्या। सरल करेंगे तो अंकों को जोड़ना होगा 60, 70, 75, 80 और 85, इन सबको जोड़कर हम 5 से भाग देंगे। जोड़ने पर प्राप्त होगा 370 और फिर बटे 5, सरल करने पर आपको मिल जाएगा 74। तो यही कैपिटल एम है या फिर समांतर माध्य। अब माध्य विचलन की गणना हम करेंगे, उसके लिए हमें एक सारणी की आवश्यकता पड़ेगी जिसमें तीन कॉलम होगा। पहले हम लिखेंगे प्राप्तांक, दूसरे में हम लिखेंगे विचलन x माइनस कैपिटल एम और अंत में उसका मॉड, मॉड अर्थात धनात्मक मान को लिखेंगे। तो प्राप्तांक 60, विचलन 60 ऋण 74 करेंगे तो मिल जाएगा ऋण 14 और अगले कॉलम में उसका धनात्मक मान अर्थात 14। अगला प्राप्तांक है 70 और 70 में 74 को घटाएँगे तो मिल जाएगा ऋण 4 और ऋण 4 का धनात्मक माध्य, ऋण 4 का धनात्मक मान 4। अगली संख्या है 75 और 75 ऋण 74 करेंगे मिलेगा 1 और 1 खुद में धनात्मक है अतः 1। अगला है 80, 80 में 74 घटाएँगे मिल जाएगा 6 और 6 भी अपने आप में धनात्मक संख्या है। अगला है 85, 85 में हम 74 को घटाएँगे तो मिल जाएगा 11 जो कि धनात्मक मान है। तो इस प्रकार हम समीशन निकाल लें mod of x minus capital M का, तो यह हमें 36 प्राप्त हो रहा है।
तो जो माध्य विचलन है, यहाँ पर हम इसे लिखेंगे summation of mod of x minus capital M upon small n. तो यह है 36 और n का मान है 5, क्योंकि 5 विद्यार्थियों के अंक दिए गए हैं। सरल करने पर आपको मिल जाएगा 7.2 और यही इस प्रश्न का अभीष्ट उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, जहां पर दिया गया है कि निम्नलिखित आंकड़ों से माध्यिका के सापेक्ष माध्य विचलन ज्ञात कीजिए। तीन, नौ, पांच, तीन, बारह, दस, अठारह, चार, सात, उन्नीस और इक्कीस। मध्यिका का तात्पर्य है कि अंकों को या आंकड़ों को बढ़ते क्रम में जमाइए और मध्य में जो पद है वही उसकी मध्यिका होती है। सामान्यतः जब पदों की संख्या विषम हो तो हमें एक मध्यिका प्राप्त होती है। तो चलिए आगे सरल करते हैं। आंकड़ों को पहले हम बढ़ते हुए क्रम में लिखेंगे, जो कि है तीन, तीन, चार, पांच, सात, नौ, दस, बारह, अठारह, उन्नीस और इक्कीस। यहां पर n equal to ग्यारह है जो कि विषम है, तो मध्यिका बराबर n plus one by टूवा पद। N equal to अब ग्यारह रखेंगे, ग्यारह में एक जोड़ेंगे बारह, बारह बटे दो करेंगे मिल जाएगा छह। तो इस प्रकार इसका जो छठवां पद है वह मध्यिका है और छठवां पद नौ है। तो इसे हम लिखेंगे एम डी, कैपिटल एम और स्मॉल डी, तो ये मीडियन इक्वल टू नाइन। अब चूंकि हमें मध्यिका के सापेक्ष माध्य विचलन ज्ञात करना है, तो मध्यिका से जो आंकड़े दिए गए हैं उसका हम विचलन पहले प्राप्त कर लेंगे और फिर उसका हम धनात्मक मान लेंगे। तो इसे में हम सीधे तौर पे, तो यहां पर हम सीधे तौर पे धनात्मक मान अर्थात मॉड वैल्यू ही ले रहे हैं। तो एक्स आई या फिर जो आंकड़े हैं वह है तीन, तीन में नौ को घटाएंगे मिलेगा छह और उसका धनात्मक माध्य, तीन में नौ को घटाएंगे मिलेगा ऋण छह और उसका धनात्मक माध्य, धनात्मक मान छह। फिर अगली संख्या तीन है तो उसके लिए भी हमें जो विचलन का धनात्मक मान या मॉड है यह छह प्राप्त होगा। जब संख्या चार है तो विचलन का धनात्मक मान पांच, पांच के लिए चार, सात के लिए दो, नौ के लिए शून्य, दस के लिए एक, बारह के लिए तीन, अठारह के लिए नौ, उन्नीस के लिए दस और इक्कीस के लिए बारह प्राप्त होता है।
अब इसका यदि हम समीशन अर्थात योग कर लें तो इसे हम प्रदर्शित करेंगे। Summation of mod of X I minus M D equal to fifty eight. तो माध्यिका के सापेक्ष माध्य विचलन ज्ञात करने के लिए जो अभी हमें समीशन प्राप्त हुआ है mod of X I minus M D का, उसको हम एन से भाग दे देंगे, जो कि अंठावन प्राप्त हुआ है और कुल आंकड़ों की संख्या 11 है। तो अंठावन बटे ग्यारह करेंगे तो आपको मिल जाएगा पांच दशमलव दो सात और यही दिए गए प्रश्न का अभीष्ट उत्तर है। अगला प्रश्न दिया है कि निम्न सारणी से समांतर माध्य से विचलन और माध्य विचलन गुणांक ज्ञात कीजिए। एक में आकार और दूसरा आवृत्ति दी गई है। आकार चार, छह, आठ, दस, बारह और चौदह और उसकी संगत आवृत्ति दो, चार, पांच, तीन, दो और एक है। तो चूंकि यहां पर हमें समांतर माध्य से विचलन और माध्य विचलन गुणांक ज्ञात करना है, तो दिए गए आंकड़ों का पहले हमें समांतर माध्य ज्ञात करना होगा और फिर समांतर माध्य से हमें उसका विचलन प्राप्त करने के बाद हम माध्य विचलन गुणांक ज्ञात करेंगे। तो इसके लिए पहले हम तीन कॉलम बनाएंगे और समांतर माध्य निकल जाने के बाद दो कॉलम और बनाएंगे उसी में। तो पहले कॉलम में होगा आकार, जिसे हम x से प्रदर्शित करेंगे, आवृत्ति इसको हम f से प्रदर्शित करेंगे और इन दोनों का गुणनफल इसे fx से प्रदर्शित करेंगे। जब आकार चार है तो उसकी आवृत्ति दो दी गई है, दोनों का गुणनफल आठ। जब आकार छह है तो आवृत्ति चार दी गई है, दोनों का गुणनफल चौबीस। आकार जब आठ है तो इसकी आवृत्ति पांच है, दोनों का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा चालीस। जब आकार दस है और इसकी आवृत्ति तीन है, दोनों का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा तीस। जब आकार बारह है, आवृत्ति दो है, दोनों का गुणा करेंगे मिलेगा चौबीस। और जब आकार चौदह है तब आवृत्ति एक है और इसका गुणा करेंगे दोनों का तो मिल जाएगा चौदह। यदि हम समीशन एफ ज्ञात करें या फिर आवृत्तियों का योग, तो ये हमें सत्रह प्राप्त होता है और समीशन एफ एक्स ये एक सौ चालीस प्राप्त होता है। तो समांतर माध्य को m से प्रदर्शित करते हैं, कैपिटल एम, और यहां पर हमें मिलेगा सिग्मा या summation F X upon summation F, ये 140 बटे सत्रह, सरल करेंगे तो मिल जाएगा आठ दशमलव दो तीन। तो हमें समांतर माध्य मिल चुका है। अब इस आवृत्ति में समांतर माध्य को घटाएंगे और उसका फिर धनात्मक मान हम लिखेंगे। तो एक नया कॉलम बनाते हैं, mod of x minus capital M या फिर mod of x minus eight point two three का मॉड।
तो पहले के लिए हमें मिल जाएगा 4.23, अर्थात चार ऋण आठ दशमलव दो तीन करेंगे तो मिल जाएगा ऋण चार दशमलव दो तीन और उसका धनात्मक मान चार दशमलव दो तीन। अगला है छह में आप आठ दशमलव दो तीन को घटाएंगे तो मिल जाएगा ऋण दो दशमलव दो तीन, धनात्मक मान दो दशमलव दो तीन। इसी प्रकार आठ के लिए शून्य दशमलव दो तीन, दस के लिए एक दशमलव सात सात, बारह के लिए तीन दशमलव सात सात और चौदह के लिए पांच दशमलव सात सात प्राप्त होता है। इसमें एक और कॉलम बनाएंगे जिसमें स्मॉल एफ इंटू उसका जो डेविएशन का धनात्मक मान अर्थात mod of x minus m का गुणा लिखेंगे। तो दूसरे कॉलम और चौथे कॉलम में जो प्राप्त हुआ है उनका गुणा, तो पहले में दो और चार दशमलव दो तीन का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा आठ दशमलव चार छह, फिर चार और दो दशमलव दो तीन का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा आठ दशमलव नौ दो, पांच और शून्य दशमलव दो तीन का गुणा करेंगे मिल जाएगा एक दशमलव एक पांच। इसी प्रकार आगे की संख्या मिलेगी पांच दशमलव तीन एक, सात दशमलव पांच चार और अंत में पांच दशमलव सात सात। इन सब का जब योग करेंगे तो मिल जाएगा सैंतीस दशमलव एक पांच। तो अब हम माध्य विचलन ज्ञात करते हैं जो कि है समीशन एफ इंटू माध्य विचलन बराबर summation of F into mod of x minus m upon summation F. ये आपको मिल जाएगा सैंतीस दशमलव एक पांच बटे सत्रह। सरल करने पर आपको मिल जाएगा दो दशमलव एक आठ। अब समांतर माध्य से माध्य विचलन गुणांक बराबर माध्य विचलन बटे समांतर माध्य। तो जो माध्य विचलन है यह है दो दशमलव एक आठ और समांतर माध्य में प्राप्त हुआ था आठ दशमलव दो तीन। इन दोनों का जब अनुपात लेंगे तो आपको मिल जाएगा शून्य दशमलव दो छह और यही वह अभिष्ट उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगले प्रश्न पर चलते हैं कि दिया है निम्न सारणी से मध्यिका से माध्य विचलन और माध्य विचलन गुणांक ज्ञात कीजिए। आकार और आवृत्ति दी गई है। आकार में है अंक दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और उसकी आवृत्ति है पांच, बारह, अठारह, बाईस और तीन, यह क्रमशः है।
तो पहले मध्यिका की गणना करेंगे और मध्यिका की गणना करने के लिए तीन कॉलम हमें बनाने होंगे, एक पद का आकार, दूसरा आवृत्ति और तीसरा संचयी आवृत्ति। तो मध्यिका कैसे ज्ञात करना है ये पूर्व कक्षा में हम सीख चुके हैं। तो पद का आकार 10, 11, 12, 13, 14 और इसकी संगत जो आवृत्ति है यह है 5, 12, 18, 12 और 3। इन सब का जो योग है इसे कैपिटल एन से प्रदर्शित करेंगे जो कि 50 है। अब संचयी आवृत्ति देखते हैं तो पहले में 5 मिलेगा, 5 और 12 को जोड़ेंगे तो आपको मिल जाएगा 17, 17 और 18 को जोड़ेंगे मिलेगा 35, 35 और 12 को जोड़ेंगे मिलेगा 47 और 47 और 3 को जोड़ने पर आपको मिल जाएगा 50। तो यहां पर मध्यिका संख्या बराबर 50 धन एक बटे दो अर्थात इक्यावन बटे दो सरल करने पर आपको मिल जाएगा पच्चीस दशमलव पांच शून्य। यह संचयी आवृत्ति 35 के अंतर्गत है जिसका पद मूल्य 12 है, अर्थात मध्यिका बराबर 12। अब माध्य विचलन की गणना करते हैं तो इसके लिए हम चार कॉलम बनाएंगे। पहले में हम लिखेंगे पद का आकार, दूसरे में आवृत्ति एफ, तीसरा मध्यिका से विचलन या फिर मॉड डी, और चौथा आवृत्ति और मध्यिका से विचलन का गुणनफल। तो पद का आकार 10, 11, 12, 13, 14 ये दिया गया था, आवृत्ति भी दी गई है 5, 12, 18, 12 और 3। Summation F equal to 50। अब मध्यिका से विचलन ज्ञात करेंगे, अर्थात पद का जो आकार दिया गया है उसमें हम 12 को घटाएंगे और उसका धनात्मक मान लेंगे। तो पहला हमें मिल जाएगा 10 ऋण 12 का मॉड बराबर 2, दूसरा 11 ऋण 12 का मॉड 1 और 12 ऋण 12 का मॉड 0, 13 ऋण 12 का मॉड 1 और 14 ऋण 12 का मॉड 2। अब जो मॉड डी प्राप्त हुआ है उसको गुणा डी से कर देते हैं, उसका गुणा एफ से कर देते हैं, इसे लिखेंगे एफ इंटू मॉड डी। तो 5 और 2 का गुणा करेंगे मिल जाएगा 10, 12 और 1 का गुणा करेंगे मिलेगा 12, 18 और 0 का गुणा करेंगे मिल जाएगा 0, 12 और 1 का गुणा 12 और 3 और 2 का गुणा करेंगे मिल जाएगा 6। तो summation of F into mod D इसे निकालेंगे तो ये हमें मिल जाएगा 40।
अब मध्यिका से माध्य विचलन, तो ये होगा summation of F into mod D upon summation F. तो ये मिल जाएगा चालीस बटे पचास, सरल करेंगे मिल जाएगा शून्य दशमलव आठ शून्य। अब माध्य विचलन गुणांक बराबर माध्य विचलन बटे मध्यिका होगा। सरल करने पर शून्य दशमलव आठ बटे बारह, सरल करेंगे मिल जाएगा शून्य दशमलव शून्य छह सात, और यही इस प्रश्न का अभिष्ट उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जहां पर दिया गया है कि निम्नलिखित बंटन से समांतर माध्य से माध्य विचलन एवं माध्य विचलन गुणांक ज्ञात कीजिए, और इसमें वर्गीकृत आंकड़े दिए गए हैं और उसकी आवृत्ति दी गई है, संगत आवृत्ति दी गई है। 140 से 150 इसकी आवृत्ति 4, 150 से 160 आवृत्ति 6, 160 से 170 आवृत्ति 10, 170 से 180 आवृत्ति 18 और 180 से 190 आवृत्ति 9 और 190 से 200 आवृत्ति 3। तो इस प्रकार पूर्व कक्षा में हम पढ़ चुके हैं कि वर्गीकृत आंकड़ों का समांतर माध्य किस प्रकार ज्ञात करते हैं। तो इसके लिए हम चार कॉलम लेंगे। पहले में लिखेंगे वर्ग या जो सतत या जो अंतराल दिए गए हैं उसे लिखेंगे, और फिर दूसरे कॉलम में उसका मध्यमान, इसे x से प्रदर्शित करेंगे। अगला कॉलम f, उसकी आवृत्ति और मध्यमान और उसकी आवृत्ति का गुणनफल fx। तो 140 और 150 का मध्यमान 145 प्राप्त होगा। आवृत्ति 4 दी गई है, अर्थात 145 और 4 का गुणा करने पर 580 प्राप्त होता है। फिर 150 और 160 का माध्य 155, आवृत्ति 6 है, दोनों का गुणनफल 930। 160 से 170 इसका मध्यमान 165, आवृत्ति दी गई है 10, दोनों का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा 1650। 170 से 180 इसका मध्यमान 175 और इसकी आवृत्ति दी गई है 18, दोनों को जब गुणा करेंगे तो मिल जाएगा 3150। अब आवृत्ति 180 से 190 इसका मध्यमान 185, आवृत्ति 9 और इन दोनों का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा 1665। और अंत में अंतराल 190 से 200 इसका मध्यमान एक सौ पंचानवे, आवृत्ति दी गई है 3, एक सौ पंचानवे और 3 का गुणा करने पर मिल जाएगा 585। समीशन एफ बराबर 50, एफ का जो योग करेंगे तो मिल रहा है 50, और समीशन एफ एक्स इन सबको जोड़ने पर मिल रहा है 8560। तो समांतर माध्य बराबर होता है summation F X upon summation F. सरल करेंगे तो मिल जाएगा 8560 बटे पचास, सरल करने पर 171.2। तो यह हमें समांतर माध्य प्राप्त हो चुका है। अब इस समांतर माध्य से हम माध्य विचलन की गणना करेंगे। तो पुनः यहां पर हमें एक और टेबल बनाना है जहां पर चार कॉलम बनाने होंगे। पहला में x उसका मध्यमान, दूसरे कॉलम में f फ्रीक्वेंसी अर्थात उसकी आवृत्ति, तीसरे कॉलम में मॉड d अर्थात mod of x minus capital M, चौथे में f into mod d। तो x जो मध्यमान प्राप्त हुआ था यह है 145, 155, 165, 175, 185 और 195 और इसकी संगत आवृत्ति f 4, 6, 10, 18, 9 और 3 और समीशन f हमने देखा था जो कि 50 प्राप्त हुआ है। अब मॉड d की गणना करते हैं x माइनस कैपिटल M। क्रमशः सरल करने पर आपको मिल जाएगा 26.2, 16.2, 6.2, 3.8, 13.8 और अंत में 23.8। अब अगले कॉलम में f और मॉड d का गुणा करके हम लिखेंगे। तो पहली राशि है 104.8, अगला 97.2, अगला 62.0, अगली राशि 68.4, फिर इसके बाद 124.2 और फिर अंत में 71.4। इसका यदि हम समीशन लिखें, summation of f into mod d, ये मिल रहा है 528। तो समांतर माध्य से जो माध्य विचलन है इसे हम लिखेंगे summation of f into mod d upon summation f। 528 बटे 50 सरल करने पर मिल जाएगा 10.56। तो पहला उत्तर हमें प्राप्त हो चुका है कि समांतर माध्य से माध्य विचलन यह है 10.56। अब हमें माध्य विचलन गुणांक निकालना है। तो माध्य विचलन गुणांक बराबर माध्य विचलन बट, बटे समांतर माध्य। तो 10.56 बटे एक दशमलव बटे एक सौ इकहत्तर दशमलव दो सरल करने पर मिलेगा शून्य दशमलव शून्य छह एक सात और यही दोनों वह राशि है जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया।